नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं शिवानी। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे सबसे खास प्रोग्राम KHEL ADDA में, जहां हम आपको खिलाड़ी से लेकर मैदान तक की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू कराते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं KHEL ADDA में खबरों की। और KHEL ADDA में पहली खबर बहुत ही खुशी और गर्व की है। जी हां, इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज, भारत के पहलवान रवि दहिया ने सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है। जी हां, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, देश के लिए गर्व की बात है। वहीं रवि के गांव में खुशी का माहौल छाया हुआ है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रवि दहिया को शुभकामनाएं दी है और उनका हौसला बढ़ाया है। तो ये देश के लिए वाकई गर्व की बात है। तो चलिए अब KHEL ADDA में खेल जगत की तमाम बड़ी खबरों का रुख कर लेते हैं। इकतालीस साल बाद भारत ने इतिहास रच दिया है और अपने नाम ब्रॉन्ज मेडल कर लिया है। आज भारत ने जर्मनी को मुकाबले में करारी शिकस्त दी है और इतिहास रच दिया है। तो एक बार फिर दिल दे हॉकी तेजी से ट्रेंड हो रहा है। बहुत ही गर्व और खुशी की बात है कि टीम इंडिया की इस जबरदस्त जीत का जश्न पूरा देश मना रहा है। जी हां, भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए कांस्य पदक अपने नाम कर लिया है। गुरुवार को खेले गए ब्रॉन्ज मेडल मैच में भारत ने जर्मनी को पांच चार से हरा दिया। वहीं भारत की जीत के हीरो सिमरनजीत सिंह रहे, जिन्होंने सबसे ज्यादा दो फील्ड गोल किए। सिमरनजीत ने सत्रहवें और चौंतीसवें मिनट में, उसके अलावा हार्दिक सिंह ने सत्ताईसवें, हरमनप्रीत सिंह ने उनतीसवें और रुपिंदर पाल सिंह ने इकतीसवें मिनट में स्कोर किए। वहीं जर्मनी के लिए तिमूर अरोजू ने दूसरे, निकलास वेलेन चौबीसवें, वहीं बेनेडिक्ट फुर्क ने पच्चीसवें और लुकास ने अड़तालीसवें मिनट में गोल दागे। वहीं भारत की शानदार जीत में गोलकीपर पी आर श्रीजेश भी अहम भूमिका में रहे, जिन्होंने शानदार नौ बचाव किए और फिर टीम इकतालीस साल बाद ओलंपिक में पदक जीतने में कामयाब रही। आपको बता दें कि इससे पहले भारत को आखिरी पदक उन्नीस सौ अस्सी में मॉस्को में मिला था, जब वासुदेवन भास्करन की कप्तानी में टीम ने पहला तमगा जीता था। और उसके बाद भारतीय हॉकी टीम के प्रदर्शन में लगातार गिरावट आई और उन्नीस सौ चौरासी में लॉस एंजलिस ओलंपिक में पांचवें स्थान पर रहने के बाद वो इससे बेहतर नहीं कर पाई। लेकिन ये इतिहास इकतालीस साल बाद भारतीय हॉकी टीम ने रच दिया है और टोक्यो में खेला भारत का ये चौथा पदक है। इससे पहले वेटलिफ्टिंग में मीराबाई चानू ने रजत, बैडमिंटन में पीवी सिंधु ने कांस्य, जबकि बॉक्सर लवलीना ने भी कांस्य पर कब्जा किया। साथ ही बुधवार को पहलवान रवि दहिया ने भारत के लिए एक और पदक पक्का कर दिया। तो वहीं पहले क्वार्टर में जर्मनी की पूरी तरह से दबदबा बना रहा, लेकिन जर्मनी ने मैच के दूसरे ही मिनट में तिमूर ने खेलकर जर्मनी को एक शून्य की बढ़त दिला दी। खेल के पांचवें मिनट में भारत को पेनल्टी कॉर्नर मिला, लेकिन रुपिंदर पाल गोल नहीं कर पाए। फिर इस क्वार्टर के अंत में जर्मनी टीम को लगातार चार पेनल्टी कॉर्नर मिले, जिसे भारतीय गोलकीपर और डिफेंसरों ने नाकाम कर दिया।
वहीं अगर बात करें दूसरे क्वार्टर में तो यहाँ गोलों की बरसात हुई और टोटल पांच गोल दागे गए। वहीं क्वार्टर के दूसरे ही मिनट में सिमरनजीत सिंह ने शानदार फील्ड गोल करके भारत को एक एक की बराबरी दिला दी और इसके बाद खेल के चौबीसवें मिनट में नीलकांत शर्मा के गलती का फायदा उठाते हुए निकलास वेलेन ने गोल कर जर्मनी को दो एक से आगे कर दिया। तो इस तरीके से यह मुकाबला काफी दिलचस्प रहा। वहीं फिर अगले ही मिनट में बेनेडिक्ट फुर्क ने गोल पर जर्मनी को तीन एक से आगे कर दिया। खेल के सत्ताईसवें मिनट में भारत को पेनल्टी कॉर्नर मिला, जिस पर हार्दिक सिंह ने रिबाउंड के जरिए गोल करके स्कोर दो तीन कर दिया। दो मिनट के बाद भारत को एक और पेनल्टी कॉर्नर मिला, जिसे हरमनप्रीत सिंह ने गोल में तब्दील करके भारत को तीन तीन की बराबरी दिला दी। हरमनप्रीत सिंह का ये टोक्यो ओलंपिक में छठा गोल रहा। तो वहीं तीसरा क्वार्टर पूरी तरह भारतीय टीम के नाम रहा। क्वार्टर के पहले ही मिनट में भारत को पेनल्टी स्ट्रोक मिल गया, जिसे रुपिंदर पाल सिंह ने शानदार गोल कर दिया। इसके बाद ही फिर खेल के चौंतीसवें मिनट में गुरजंत सिंह ने शानदार पास को सिमरनजीत सिंह ने गोल पोस्ट में डालकर भारत को पांच तीन की बढ़त दिला दी। इसके बाद भारत को इस क्वार्टर में तीन पेनल्टी कॉर्नर मिले, लेकिन भारतीय टीम गोल नहीं कर पाई। अब अगर बात करें कि चौथे क्वार्टर में जर्मन टीम ने वापसी की और पूरी कोशिश की। हालांकि खेल के अड़तालीसवें मिनट में लुकास ने पेनल्टी कॉर्नर पर गोल करके स्कोर को चार पांच कर दिया और चौवनवें मिनट में जर्मनी के पास पेनल्टी कॉर्नर पर गोल करके मैच में बराबरी करने का मौका था, लेकिन पी आर श्रीजेश ने शानदार बचाव के मौके को अपने नाम कर लिया और बस आखिरी सेकंड था, उसमें जर्मनी टीम को एक और पेनल्टी कॉर्नर मिला, लेकिन एक बार फिर पी आर श्रीजेश ने बचाव कर भारत की जीत पक्की कर दी। वहीं ग्रुप ए में भारत को champion Argentina, Australia, Japan, New Zealand और स्पेन के साथ रखा गया और वहीं ग्रुप बी में बेल्जियम, कनाडा, जर्मनी, ब्रिटेन और दक्षिण अफ्रीका की टीमें शामिल थी। सभी टीमें एक दूसरे से खेली और दोनों ग्रुप से बचे चार टीमें सेमीफाइनल में पहुंची। वहीं भारत चार जीत और एक हार के साथ अपने ग्रुप में दूसरे नंबर पर रहकर क्वार्टर फाइनल में पहुंचा था। फिर क्वार्टर फाइनल में भारत ने ग्रेट ब्रिटेन को तीन एक से हराकर सेमीफाइनल में अपनी जगह बना ली। टोक्यो ओलंपिक में भारत की स्टार रेसलर विनेश फोगाट ने निराश किया है। तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में world number one Vinesh Phogat Tokyo Olympic में पदक जीतने की सबसे प्रबल दावेदार थी। विनेश को क्वार्टर फाइनल में मुकाबले में वेनेजुएला के हाथों तीन नौ से शिकस्त मिली। हालांकि विनेश के पास मेडल जीतने का अब भी मौका है, लेकिन इसके लिए विनेश को वेनेजा को जीत पर निर्भर रहना होगा। अगर फाइनल में प्रवेश कर जाती है तो विनेश रेप चेंज राउंड के तहत कांस्य पदक की रेस में आगे बनी रहेंगी। विनेश के इस प्रदर्शन में उनके चाचा महावीर सिंह फोगाट निराश हैं। उन्होंने कहा, मैंने विनेश की आज तक इतनी खराब फाइट कभी नहीं देखी। ऐसा लगा कि उसने ज्यादा कोशिश नहीं की, इससे घटिया फाइट मैंने नहीं देखी। गौरतलब है कि चाचा महावीर ने बहुत ही कम उम्र में विनेश को इस खेल के गुर सिखाए थे। विनेश के खिलाफ मुकाबले में वेनेजा ने अपनी रणनीति को काफी अच्छी तरह से लागू किया और विनेश उनके रक्षण को भेद कर अंक जुटाने में नाकाम रही। अंक जुटाने में नाकाम रहने के बाद विनेश ने धैर्य खो दिया। यहां तक कि जब विनेश ने वेनेजा को पीछे से पकड़ा तो वो अच्छी स्थिति में होने के बावजूद विरोधी पहलवान के घुटने के बल बैठने के नाकाम रही। विनेश ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी, लेकिन वेनेजा ने रक्षण को नहीं तोड़ पाई। यहां तक कि विनेश विरोधियों को चित करने वाले अपने पसंदीदा डबल लेग आक्रमण के साथ भी अंक नहीं जुटा पाई। पहला मुकाबला जीती थी विनेश। विनेश फोगाट ने टोक्यो ओलंपिक का आगाज शानदार किया था। उन्होंने अपने पहले मुकाबले में स्वीडन की पहलवान सोफिया मैटसन को सात एक से शिकस्त दी थी। सोफिया मैटसन रियो ओलंपिक में कांस्य पदक जीत चुकी थी, लेकिन विनेश ने उन्हें सात एक से आसानी से शिकस्त देकर महिलाओं को तिरपन किलोग्राम भार वर्ग के मुकाबले में क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर लिया। विनेश ने प्री क्वार्टर में अपने इस प्रदर्शन से एक उम्मीद बांध दी थी कि वो गोल्ड तो नहीं, कम से कम सिल्वर तो जरूर जीत जाएंगे, लेकिन क्वार्टर फाइनल में वो उलटफेर के शिकार हो गई। विनेश को अब कांस्य पदक के लिए भी दूसरी रेसलर की जीत पर निर्भर रहना पड़ेगा। वहीं विनेश फोगाट ने दो हज़ार उन्नीस में कजाकिस्तान के आयोजित विश्व कुश्ती चैंपियन के जरिए ओलंपिक का टिकट हासिल किया था। विनेश ने तिरपन किलोग्राम भार वर्ग के रेपरेज राउंड दो में वर्ल्ड नंबर वन अमेरिकी रेसलर सारा को आठ दो से धूल चटाकर टोक्यो जाना अपना सुनिश्चित कर लिया था। इसके बाद उन्होंने ग्रीस की मारिया को मात देकर कांस्य पदक पर अपना कब्जा जमाया था। भारतीय रेसलर रवि दहिया ने जीत दर्ज करके एक नया कीर्तिमान हासिल किया, लेकिन उनकी इस जीत के बाद एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसके बाद फैंस का गुस्सा फूट रहा है। आपको दिखाते हैं कि क्या है वजह जिससे फैंस को इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा है। टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की फ्री स्टाइल कुश्ती की सत्तावन किलोग्राम वेट कैटेगरी में भारत के पहलवान रवि कुमार दहिया ने फाइनल के लिए क्वालिफाई करके इतिहास रच दिया। हालांकि इस मुकाबले के अंतिम पलों में रवि कुमार दहिया के विपक्षी खिलाड़ी नूर इस्लाम ने उन्हें दांतों से काटते नजर आ रहे हैं, जिसके बाद इस घटना की कई तस्वीरें तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं और फैंस कजाकिस्तान के खिलाड़ी की खेल भावना पर सवाल भी उठा रहे हैं। दरअसल नूर इस्लाम इस मुकाबले में ज्यादातर समय तक रवि दहिया पर हावी थे, लेकिन मैच के अंतिम पलों में रवि ने शानदार दाव लगाते हुए कजाकिस्तान के पहलवान को फॉल डाउन करते हुए मैट पर चित कर दिया। मतलब कि धोबी पछाड़ वाला मुकाबला रहा दोनों खिलाड़ियों के बीच। हालांकि इस फॉल डाउन के दौरान कजाकिस्तान के पहलवान की रवि को दांत काटने की शर्मनाक हरकत कैमरे में कैद हो गई और मैच के तुरंत बाद रवि इस बारे में शिकायत भी करते नजर आए। वैसे निश्चित तौर पर खेल के मैदान में इस तरह की घटनाएं चौंकाने वाली है। हालांकि ये पहला मैच नहीं है जब खेल के मैदान में इस तरह की कोई शर्मनाक घटना हुई है। आपको बता दें कि इससे पहले भी कई मुकाबलों के दौरान कई नामचीन खिलाड़ियों को मैच के दौरान दांत काटने की ऐसी शर्मनाक हरकत देखी गई है। आपको बताते हैं इससे पहले कब कब इस तरह की घटनाएं हुई है। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं भारतीय पहलवान सुशील कुमार की। सुशील ने दो हज़ार बारह के लंदन ओलंपिक में पुरुषों के फ्री स्टाइल कुश्ती के छियासठ किलो वेट कैटेगरी के सेमीफाइनल के दौरान कजाकिस्तान के पहलवान अकजुरेख के कान पर काटा था। हालांकि सुशील पर इसके लिए कोई कार्रवाई नहीं हुई और वो ये मुकाबला जीतकर फाइनल में भी पहुंच गए थे। और साथ ही सुशील ने इन ओलंपिक खेलों में सिल्वर मेडल अपने नाम भी कर लिया था। इसके अलावा बॉक्सिंग में अपनी आक्रामकता के लिए मशहूर माइक टायसन ने भी उन्नीस सौ सत्तानवे में एक ऐसी ही हरकत की थी जिसके लिए उन्हें बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा था। खुद को विश्व का सर्वश्रेष्ठ मुक्केबाज साबित करने के लिए हुए इस मैच में टायसन ने इवांडर होलीफील्ड का कान काट लिया था। उनकी इस हरकत के लिए टायसन को इस मैच में निलंबित भी कर दिया गया था और होलीफील्ड को विजेता घोषित किया गया था। साथ ही इसके चलते टायसन को बॉक्सिंग का लाइसेंस भी छीन लिया गया था। वहीं इस लिस्ट में लुइस सुआरेज का नाम भी शामिल है, जो कि फुटबॉलर है। दो हज़ार चौदह विश्व कप में इटली के खिलाफ मुकाबले के दौरान सुआरेज ने इटली के खिलाड़ी जॉर्जिया के कान काट लिए थे, जिसके बाद फीफा ने उन पर नौ मैच का प्रतिबंध लगाया था। और वहीं दो हज़ार छह में फुटबॉल वर्ल्ड कप में फाइनल में फ्रांस के फुटबॉलर जिनेदीन ने इटली के खिलाड़ी को अपने सिर से मारा था, जिसके बाद रेफरी ने उन्हें रेड कार्ड दिखाकर खेल से बाहर निकाल दिया था। तो रवि कुमार दहिया के साथ जो खेल के मैदान में शर्मनाक हरकत हुई, वो इससे पहले भी इस तरह की घटनाएं हो चुकी हैं। पाकिस्तान के पूर्व कप्तान इंजमाम उल हक ने इंग्लैंड के खिलाफ नॉटिंघम टेस्ट के पहले दिन टीम इंडिया के प्रदर्शन की तारीफ की है। इंजमाम का मानना है कि विकेट बल्लेबाजी के लिए अच्छा था, इसके बावजूद भारतीय गेंदबाजों ने इंग्लैंड को पहली पारी में एक सौ तिरासी रन पर समेट दिया और ये वाकई शानदार है।
इंजमाम ने अपने यूट्यूब चैनल पर कहा कि भारत के लिए नॉटिंघम टेस्ट का दूसरा दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर टीम India तीन सौ से तीन सौ पचास तक भी स्कोर करती है तो ये टेस्ट मैच वो जीत सकते हैं और भारत के पक्ष में हो जाएगा। खिलाड़ियों को जिम्मेदारी लेनी होगी और उनके पास बड़े खिलाड़ी हैं। मैं भारतीय खिलाड़ियों के चेहरे पर विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल हारने का दर्द देख सकता था और उस मैच में भारतीय खिलाड़ियों में जो आक्रामकता नजर आई थी वो यहाँ दिखी। और अश्विन को इस टेस्ट में प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं करने और चार तेज गेंदबाजों से उतारने का फैसलों को लेकर भले ही बहस हो रही हो, लेकिन इंजमाम ने भारतीय टीम मैनेजमेंट के इस फैसले को सही ठहराया। उन्होंने कहा कि भारत ने जिस तरह से चार तेज गेंदबाजों और एक ऑलराउंडर को उतारकर अपनी टीम की घोषणा की है वो एक सकारात्मक संदेश था। भारत ने इंग्लैंड के ड्रेसिंग रूम को स्पष्ट कर दिया है कि वो आक्रामक क्रिकेट खेलेंगे। उन्होंने आगे कहा कि ऑस्ट्रेलिया दौरे के बाद से टीम India की बॉडी लैंग्वेज काफी बदल गई है, वो आक्रामकता के साथ क्रिकेट खेलते हैं, ऐसा पिछले एक दो सालों में हुआ है। तो बता दें कि भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज की धमाकेदार शुरुआत कर दी है और टेस्ट के पहले ही दिन भारतीय गेंदबाजों ने इंग्लैंड की पहली पारी एक सौ तिरासी पर समेट दी थी। वहीं जसप्रीत बुमराह ने चार, मोहम्मद शमी ने तीन विकेट झटके और वहीं शार्दुल ठाकुर ने खाते में दो, मोहम्मद सिराज को एक विकेट मिला, यानी कि सारे विकेट तेज गेंदबाजों के खाते में आए हैं। और इससे साफ होता है कि भारतीय टीम मैनेजमेंट का चार तीन गेंदबाजों के साथ उतरने का यह फैसला काफी सही था। इंग्लैंड के जवाब में के एल राहुल, रोहित शर्मा सलामी जोड़ी ने पहले दिन बिना विकेट खोए इक्कीस रन बना लिए और अब दूसरे दिन इस जोड़ी पर इस पार्टनरशिप की और आगे बढ़ने की जिम्मेदारी भी होगी। तो यहाँ पाकिस्तान के पूर्व कप्तान इंजमाम उल हक ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट के पहले दिन टीम India के शानदार प्रदर्शन की तारीफ की है और कहा कि विकेट बल्लेबाजी के लिए काफी अच्छा था। टीम India ने टेस्ट सीरीज में शानदार आगाज किया है। पहले टेस्ट के पहले दिन टीम ने इंग्लैंड को पहली पारी में एक सौ तिरासी रन पर समेट दिया। फिर दिन का खेल खत्म होने पर टीम ने बिना विकेट के इक्कीस रन बना लिए थे। टीम पहली पारी में आधार पर सिर्फ एक सौ बासठ रनों से पीछे है और दस विकेट शेष है। भारत की ओर से तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने सबसे अधिक चार विकेट लिए। मैच में इंग्लैंड के कप्तान जो रूट ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी का फैसला किया। हालांकि टीम की शुरुआत काफी अच्छी रही। वहीं एक समय में स्कोर तीन विकेट पर एक सौ अड़तीस रन था, लेकिन इसके बाद टीम लड़खड़ा गई और स्कोर नौ विकेट पर एक सौ साठ रन हो गया, यानी कि बाईस रन के अंदर टीम ने छह विकेट गंवा दिए थे। पूरी टीम पैंसठ दशमलव चार ओवर में एक सौ तिरासी रन रेट पर सीमित रही। वहीं बुमराह के अलावा तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने तीन, शार्दुल ठाकुर ने दो और मोहम्मद सिराज ने एक विकेट लिए। बता दें कि इंग्लैंड में भारत के तेज गेंदबाजों ने चौथी बार एक पारी के सभी दस विकेट झटके हैं।
इससे पहले जब भी तीन मैच में ऐसा हुआ है, टीम इंडिया हार नहीं मानी है, यानी टीम इंडिया मजबूत स्थिति में है। इससे पहले तीन बार जब ऐसा हुआ तब टीम इंडिया ने एक मुकाबला जीता है, दो मुकाबले ड्रॉ रहे हैं। चार बार से तीन बार टीम ने ये कारनामा कर दिखाया है। हालांकि सीरीज में अच्छी शुरुआत दोनों टीम के लिए काफी अहम है। बता दें कि दो हज़ार अठारह में इंग्लैंड में खेली गई पांच मैचों की सीरीज में टीम इंडिया को एक चार से हार मिली थी और इस बार टीम का परिमाण को बदलना चाहेगी। भारत और इंग्लैंड के बीच इंग्लैंड में खेली जा रही ये उन्नीसवीं द्विपक्षीय सीरीज, इससे पहले हुई अठारह सीरीज की बात करें तो भारत को सिर्फ तीन सीरीजों में ही जीत मिली है, जबकि मेजबान इंग्लैंड की टीम ने चौदह सीरीज पर कब्जा कर लिया है। एक सीरीज बराबर रही। वहीं टीम इंडिया को अंतिम जीत दो हज़ार सात में मिली थी। इसके बाद खेली गई तीनों सीरीज में टीम इंडिया को करारा हार मिला है। इंग्लैंड में दोनों टीमों के बीच तिरसठवें टेस्ट मैच खेला जा रहा है। इंग्लैंड ने चौंतीस टेस्ट जीते हैं, जबकि टीम इंडिया को सिर्फ सात टेस्ट में ही जीत मिली है। KHEL ADDA में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.